हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ होली स्पेशल त्योहारों वाला ऐसा मीठा जिसको आप कम समय, कम मेहनत और कम सामान से झटपट बना करके आप तैयार कर सकते हैं। ये बहुत ही क्रिस्पी और खस्ता होते हैं कि जाते ही ये मुंह में घुल जाएंगे और आप इसे एक बार बना करके दो से तीन महीने तक आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम एक मिक्सिंग बाउल लेंगे और इसमें हम दो कप गेहूं का आटा डालेंगे। तो मैं यहाँ पर इसे गेहूं के आटे से बना रही हूँ, आप चाहें तो आधा मैदा और आधा आप गेहूं का आटा ले सकते हैं। और अब इसमें हम आधा कप सूजी डालेंगे। सूजी डालने से जो है ये और भी क्रिस्पी बनते हैं। और अब इसमें हम एक चौथाई कप डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर हम डालेंगे। इसमें हम एक चौथाई चम्मच जो है कुटी हुई इलायची हम डालेंगे। तो मैंने चार छोटी इलायची के दानों को निकाल करके दरदरा कूट लिया है। और अब इसमें हम तीन चम्मच सफ़ेद तिल हम डालेंगे। अगर आपके पास सफ़ेद तिल है तो आप डालिएगा, वरना आप इसे जो है स्किप कर सकते हैं। और अब इसमें हम एक चौथाई चम्मच जो है सौंफ डालेंगे। तो सौंफ को जो है इस तरीके से हम रगड़ते हुए हम डालेंगे, इससे इसका फ्लेवर जो है बहुत ही बढ़िया आता है। आप चाहें तो बिना सौंफ के भी आप इस मीठे को बना सकते हैं। और अब इसमें जो है हम एक कप पिसी हुई चीनी हम डालेंगे। चीनी को आप मिक्सी में पीस लीजिएगा तो इस तरीके से जो है इसका पाउडर बन जाएगा। और इन सारी चीज़ों को जो है अच्छे से हम मिला लेंगे। तो मैंने यहाँ पर जो है इसमें डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर डाला है। अगर आप जो है लाइक करते हैं तो आप डालें, वरना आप इसे जो है स्किप कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है। अब इसमें हम मोयम के लिए हम चार चम्मच देसी घी हम डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर जो है घी पहले ही नाप करके रखा था। आप चाहें तो देसी घी की जगह पर आप इसमें चार चम्मच जो है रिफाइंड ऑयल भी आप डाल सकते हैं। घी डालने के बाद इन सारी चीज़ों को जो है अच्छे से हम मिला लेंगे। यहाँ पर मैंने घी को जो है बढ़िया से आटे में मिला लिया है, अच्छे से जो है ये मिक्स हो गया है। तो आपको पता कैसे चलेगा कि हमारा मोयम जो है परफेक्ट है कि नहीं, तो आप इस तरीके से जो है आटे को लेकर के हल्के हाथों से मुट्ठी बांधिए तो ये देखिए अच्छे से जो है आटा बच रहा है, यानी हमारा मोयम जो है परफेक्ट है। अगर आटा जो है इस तरीके से नहीं बच रहा है तो मोयम कम है, तो आप इसमें जो है घी या तेल और डाल करके अच्छे से मिला लें। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका हम सेमी टाइट डो लगा करके हम तैयार करेंगे। तो आटे को जो है आपको ज़्यादा टाइट भी नहीं लगाना है और सॉफ्ट भी नहीं लगाना है, सेमी टाइट डो जो है लगा करके आपको तैयार करना है। जैसे आप पूड़ी के लिए आटा लगाते हैं ना, बस उतना ही टाइट आपको आटा लगाना है। यहाँ पर देखिए अच्छे से मैंने इसको जो है गूँथ लिया है। क्या करेंगे, इसको ढक करके हम 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रखेंगे ताकि जो हमने इसमें सूजी डाली है ना वो अच्छे से फूल जाए। तो यहाँ पर देखिए 10 मिनट हो गए हैं, सूजी भी अच्छे से फूल गई है और हमारा आटा भी जो है अच्छे से सेट हो गया है। अब हम आटे को जो है निकाल करके हम चकले पर रखेंगे और इसको जो है थोड़ा सा हम आटे को मसल लेंगे।
तो यहाँ पर मैंने आटे को जो है एक से डेढ़ मिनट अच्छे से मसल लिया है। अब इसमें से हम तीन से चार भाग हम कर लेंगे। तो इस तरीके से आप इसको जो है कट कर लें।
आटे को हम निकाल करके हम बाउल में हम रख देंगे और ढक देंगे ताकि जो है ये सूखे नहीं। और यहाँ पर देखिए एक लोई को जो है हम ले लेंगे और इसमें देखिए कितने बढ़िया से जो है जाली पड़ी है और इसको जो है हम अच्छे से हम रोल कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने देखिए इसको अच्छे से रोल कर लिया है और अब इसको जो है हम कट कर लेंगे। तो यहाँ पर हम एक चाकू लेंगे और किनारे वाले हिस्से को जो है हम काट करके थोड़ा सा निकाल देंगे। बाद में हम आटे में मिला करके इसका जो है फिर से हम biscuit बना लेंगे। और इसको जो है हम इस तरीके से जो है थोड़ा सा तिरछा हम काटेंगे। तो मैं यहाँ पर इसको जो है आधे इंच की मोटाई पे काट रही हूँ।
तो यहाँ पर मैंने इसको काट लिया है, किनारे वाले हिस्से को हम हटा देंगे और इसमें से हम एक biscuit को लेंगे और इस तरीके से जो है इसको हम थोड़ा सा हम शेप हम दे देंगे। इस तरीके से ओवल शेप में हम बना लेंगे। बस आपको जो है इसको हल्का सा सेट कर लेना है, दबाना नहीं है। तो ऐसे ही हम सारे biscuit हम बना करके तैयार कर लेंगे। आपको इस मिठाई में जो है shakarpara, meethi mathri और biscuit तीनों का टेस्ट आपको आएगा। और सबसे ख़ास बात ये है कि बहुत ही कम समय में, बहुत ही कम चीज़ों में जो है ये टेस्टी मिठाई बन करके तैयार हो जाती है। इधर मैं इसको जो है बना रही हूँ और उधर मैंने गैस पर जो है तेल गरम होने के लिए रख दिया है। तेल भी हमारा जो है गरम हो रहा है। तो यहाँ पर मैंने थोड़े से biscuit जो है बना लिए हैं। तो चलिए इसको हम फ्राई कर लेते हैं और बाकी के biscuit जब मैं इसको फ्राई करूँगी ना तब मैं जो है बना लूँगी। यहाँ पर देखिए हमारा तेल जो है अच्छा गर्म है, बहुत ज़्यादा धुआंधार भी आपको तेल नहीं गर्म करना है, बस तेल जो है ठीक ठाक गर्म होना चाहिए। और यहाँ पर मैंने जो है गैस की फ्लेम को मीडियम रखा है। इसमें जो है हम biscuit को हम डालेंगे जितनी कि एक बार पैन में आएंगे। और biscuit को डालते समय आप गैस की फ्लेम को मीडियम रखें और biscuit को डालने के बाद आप गैस की फ्लेम को जो है लो कर दें। इसको आपको जो है धीमी आंच पर सेकना है। इसको डाल करके तुरंत आपको पलटना नहीं है। दो तीन मिनट के बाद जब ये हल्के से नीचे से सिक जाएं तब आप इसको जो है पलटें, क्योंकि ये biscuit जो है बहुत ही सॉफ्ट होते हैं। और एक बात मैं आपको और बता दूं कि अगर आपका तेल जो है अच्छा गर्म नहीं रहेगा ना, तब भी आप अगर biscuit को तेल में डालेंगे ना तो biscuit जो है तेल में बिखर जाएंगे। यानी ठीक ठाक तेल जो है मीडियम गर्म होना चाहिए जब आप biscuit को तेल में डालें। तो यहाँ पर देखिए तीन मिनट हो गए हैं और हल्का सा जो है नीचे से लाल होना शुरू हो गया है। तो इसको जो है हम पलट देंगे। तो इसको आप इसको जो है एक एक करके आराम से पलटें, क्योंकि इस समय biscuit जो है बहुत ही सॉफ्ट होते हैं। तो यहाँ पर देखिए थोड़ी देर के बाद इसको जो है हम एक बार फिर से हम पलट देंगे और ऐसे ही इसको हम थोड़ी थोड़ी देर पे अलट पलट करके बढ़िया से लाल होने तक biscuit को हम फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए biscuit जो है बढ़िया से लाल हो गए हैं। तो इसको जो है हम छन्नी पे हम निकाल लेंगे ताकि जो इसमें एक्स्ट्रा ऑयल हो ना वो निकल जाए। तो इस समय आपको ये biscuit जो है थोड़े से सॉफ्ट लगेंगे, लेकिन जैसे जैसे ये ठंडे होंगे ना एकदम क्रिस्प हो जाएंगे। तो यहाँ पर हम सारे biscuit को जो है छन्नी पे हम निकाल लेंगे और इसी तरीके से हम बाकी बचे हुए biscuit को भी जो है फ्राई कर लेंगे। Biscuit को जो है हम ऐसे ही छन्नी पर हम रहने देंगे ताकि जो है ये थोड़ा ठंडा हो जाए और जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक हम बाकी biscuit को भी जो है हम फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर देखिए मैंने सारे biscuit को बना करके जो है अच्छे से ठंडा कर लिया है। Biscuit जो है अच्छे से क्रिस्प हो गए हैं। तो इसको हम प्लेट में हम निकाल लेंगे। आप इसे जो है ठंडा होने के बाद आप एक एयर टाइट डब्बे में भर करके रख दीजिए, तो आप इसे दो से तीन महीने तक खा सकते हैं।
तो ये देखिए कितने खस्ता और कुरकुरे जो है ये बन करके तैयार हुए हैं। तो मैं उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स कि आपको आज की ये रेसिपी जो है पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो फ्रेंड्स तो प्लीज़ इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा। तो कल मिलते हैं किसी और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.